नमस्कार दोस्तों, मैं लोकेश सर DabraClassesjaipur के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। सभी को आवाज़ आ रही है? उमेद, संदीप, संजीव, संदीप, दिलकुश, उमेद, आवाज़ आ रही है? आवाज़ चल रही है? तो देखिए, देखो प्रतिशत हमने स्टार्ट किया है और प्रतिशत के अभी तक अपन बेसिक क्वेश्चन कर रहे हैं और प्रतिशत में आप क्वेश्चन नंबर तेरह तक हमने क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं और इसकी जो थ्योरी है वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। जो भी बच्चा है प्रतिशत की पहली और दूसरी क्लास ज़रूर देखना ताकि आपको उसकी थ्योरी का पूरा पता चल जाए। और जब अगर आपको थ्योरी पूरी समझ में आ जाती है तो क्वेश्चनों में कोई दिक्कतें नहीं आएगी। तो क्वेश्चन नंबर है जो फोर्टीन है वो देखिए, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है एक्स वाई का, एक्स वाई का, आवाज आ रही है, एक्स वाई का अस्सी परसेंट है तो एक्स का कितना प्रतिशत है वाई है। देखिए क्वेश्चन क्या करें, एक्स वाई का, एक्स वाई का अस्सी परसेंट है, एक्स है ना, एक्स वाई का कितना परसेंट, अस्सी परसेंट, तो अस्सी परसेंट की आप फ्रैक्शन वैल्यू निकालोगे तो कितना आएगा बोलिए, चार बटे पाँच। बोलो अस्सी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी आएगी, चार बटे पाँच। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक्स वाई का अस्सी परसेंट है तो वाई का का मतलब गुणा अस्सी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू चार बटे पाँच। देखो जिसके साथ का लगा रहता है ना, का किसके साथ में लग रहा है, वाई के साथ में, तो उसका मान खा रहता है नीचे, तो इसका मतलब है वाई की वैल्यू तो कितनी आई बोलिए पाँच, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई बोलिए चार। हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, एक्स का किसका, एक्स का कितना प्रतिशत है वाई है। मेरे बताओ का किसके साथ में लग रहा है, एक्स के साथ में, का वाली संख्या खाएगी नीचे, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा, अभिष्ट प्रतिशत, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक्स का किसका, एक्स का कितना प्रतिशत है वाई है, का वाली संख्या कहाँ रखेंगे नीचे, यानी वाई बटे एक्स, वाई बटे एक्स और गुणा कितना सौ, या वाई की वैल्यू कितने रखेंगे पांच, एक्स का मान कितना रखेंगे चार और गुणा कितना सौ, पच्चीस चौकू सौ, पच्चीस को पांच से गुणा करेंगे, पच्चीस को पांच से गुणा करेंगे, पच्चीस पंजो एक सौ पच्चीस, तो कितना परसेंट, एक सौ पच्चीस परसेंट, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। यार आवाज अब भी नहीं आ रही क्या? आवाज आ तो रही है उम्मीद। तो देखिए, तो देखिए यदि एक्स वाई का अस्सी परसेंट है, एक्स वाई का कितना परसेंट है अस्सी परसेंट, तो एक्स का कितना प्रतिशत है वाई है। यहाँ एक्स वाई का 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 मतलब गुणा अस्सी प्रतिशत को भिन्न करोगे तो कितना आएगा? चार बटे पांच। तो y का मान तो कितना हुआ? पांच, और x की वैल्यू कितनी है? चार। देखो जिसके साथ का लगा रहता है उसका मान हमेशा क्या रहता है? नीचे, तो इसका मतलब y की वैल्यू पांच हो गई, तो x की वैल्यू कितनी हो गई? चार। अब क्वेश्चन कह रहा है x का, किसका? X का कितना प्रतिशत y है, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा y बटे x और गुणा कितना? सौ। यानी x का, का किसके साथ में लग रहा है? X के साथ में का वाली संख्या कहाँ रखेंगे? नीचे, तो y बटे x और गुणा कितना? सौ। Y का मान कितना है? पांच, x का मान कितना है? चार, पांच बटे चार और गुणा सौ करेंगे, चार का भाग देंगे सौ में पच्चीस, पच्चीस को पांच से गुणा करेंगे एक सौ पच्चीस, और यही आपका आंसर है। बोलिए कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन का कितना प्रतिशत दो बटा तीन है? देखो क्या करा है, एक बटा तीन का, का वाली संख्या कहाँ रखेंगे? नीचे। एक बटा तीन का कितना प्रतिशत दो बटा तीन है, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा एक बटा तीन का कितना परसेंट दो बटे तीन है, तो का किसके साथ में है? एक बटा तीन के साथ में, का वाली संख्या कहाँ रखेंगे? नीचे, तो ये हो जाएगा दो बटे तीन। अब आप इसको रखोगे एक बटे तीन और गुणा किससे करेंगे? सौ से, तो ये तीन ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा दो बटे तीन और तीन ऊपर जाएगा, नीचे कितना आएगा? एक, और गुणा किससे करेंगे? सौ से, ये तीन से तीन कट गया, तो कितना परसेंट? दो सौ परसेंट। अरे कितना परसेंट? दो सौ, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। बोले कोई दिक्कत? बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल, यानी आप इन क्वेश्चनों को करने के बाद में जब थोड़ा सा लेवल के क्वेश्चनों पर जाओगे तो आपको अच्छा लगेगा, इसलिए आप इन क्वेश्चनों को जरूर ट्राई करें। घर भी जाकर ट्राई, आप घर पे जब इनको वापस रिवीजन करें तो इनको एक एक क्वेश्चन को वापस लगाएं ताकि आपका बेस क्लियर हो। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। एक बटा तीन का कितना प्रतिशत दो बटा तीन है, आपको लिखाया था y का, किसका? Y का कितना प्रतिशत x है, तो अब इस प्रतिशत हो जाएगा x बटे y और गुणा कितना? सौ। यहाँ का किसके साथ में लग रहा है? एक बटा तीन के साथ में का वाली संख्या खाएगी नीचे, तो दो बटे तीन बटे एक बटा तीन और गुणा कितना? सौ। ये तीन खा चले जाएगा ऊपर, तीन से तीन कट गया, तो कितना परसेंट? दो सौ परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर है सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह है, दो घंटे पैंतालीस मिनट, दो घंटे पैंतालीस मिनट की समयावधि एक दिन का, किसका? एक दिन का कितना परसेंट है? अब मेरे को बताओ, देखिए यहाँ दो घंटे पैंतालीस मिनट है, या तो इसको मिनट में चेंज करो या इसको घंटे में बनाओ। तो आप क्या करोगे, एक दिन में, जब भी गणित में एक दिन की बात करते हैं तो चौबीस घंटे होते हैं। एक दिन में कितने घंटे? चौबीस घंटे। तो देखिए ये कह रहा है दो घंटे पैंतालीस मिनट, दो घंटे पैंतालीस मिनट की समयावधि एक दिन, तो एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस। एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। क्लियर? अब कह रहा है दो घंटे पैंतालीस मिनट की समयावधि एक दिन का, तो का किसके साथ में लग रहा है? एक दिन के साथ में, तो एक दिन कितना? चौबीस घंटे, तो इसको कहाँ रखेंगे? नीचे, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा दो घंटे पैंतालीस मिनट। मेरे को बताओ एक घंटे में कितनी मिनट होती है? साठ। एक घंटे में कितनी मिनट होती है? साठ। जब एक घंटे में साठ मिनट होती है तो दो घंटे और चालीस मिनट व पैंतालीस मिनट, तो दो घंटे और पैंतालीस मिनट में टोटल कितनी मिनट हो गई? तो देखिए एक घंटे में साठ है तो दो घंटे में कितनी हो गई? एक सौ बीस। और एक सौ बीस में अपन कितना जोड़ेंगे? पैंतालीस, तो कितना हो गया? एक सौ पैंसठ मिनट। तो इसका जो टोटल जो समय है वो कितना है बोलिए? एक सौ पैंसठ मिनट। बोलिए कोई दिक्कत? दो घंटे में कितनी मिनट हो गई? साठ दूना एक सौ बीस, पैंतालीस ये, तो एक सौ बीस में पैंतालीस जोड़ेंगे तो एक सौ पैंसठ मिनट। तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा एक सौ पैंसठ बटे, या एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस घंटे। और एक घंटे को मिनट बनाने के लिए किससे गुणा करेंगे? साठ से, तो चौबीस को साठ से गुणा करेंगे तो चौबीस गुणा साठ, ये मिनट में हो गया, ये भी मिनट में और ये भी मिनट में, और मिनट से मिनट कैंसिल हो गया, और गुणा किससे करेंगे? सौ से। बीस से काटो कितनी बार? पांच बार। बीस से गए कितनी बार? तीन बार। अब इसको आप सॉल्व करोगे, तीन से काट दिया, तीन पंजो पंद्रह, कितना शेष बचा? एक, और तीन पंजो पंद्रह, यानी कितना आया? पचपन। अब इसको गुणा करो, पचाम पच्चीस कितना? दो, और पच्चीस और दो सत्ताईस, यानी दो सौ पिचहत्तर में कितने भाग देंगे? चौबीस का। कितने का? चौबीस का। तो दो सौ पिचहत्तर में चौबीस का भाग दो, चौबीस एकम चौबीस, चौबीस एकम चौबीस, कितना शेष बचा? चौबीस का भाग देंगे दो सौ पिचहत्तर में कितना बचा? तीन, हो गया कितना? पैंतीस। तो चौबीस एकम चौबीस, अब कितना शेष बचा? पैंतीस में से चौबीस कैंसिल करोगे तो कितना आया? ग्यारह। कितना हो गया? पॉइंट लगाएंगे एक सौ दस, चौबीस पंजो चौबीस दूना अड़तालीस, बहत्तर छियानवे, चौबीस पंजो एक सौ बीस, तो चार बार जाएगा। कितनी बार है? चार बार। तो अब ऑप्शन देखो, एक ही ऑप्शन है, कौन सा? बी ऑप्शन, यानी इसका जो आंसर आएगा वो आएगा ग्यारह पॉइंट चार पाँच, और यही आपका आंसर है। तो आप क्या करोगे, इसको दो घंटे पैंतालीस मिनट है, यानी इनकी इकाई सेम बनाएंगे, या तो मिनट में चेंज कर लो या घंटे में चेंज कर लो। आप इसको आवर्स में चेंज करके भी कर सकते हो, यानी पैंतालीस मिनट को घंटे में चेंज करेंगे तो पैंतालीस बटा क्या करेंगे? साठ, पैंतालीस बटे साठ यानी पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, दो सही तीन बटे चार घंटे आएंगे। आप घंटे में चेंज करके और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। मैंने इसको मिनट में चेंज किया है, दो घंटे पैंतालीस मिनट, टोटल कितने मिनट हो गई? एक सौ पैंसठ मिनट। कितने मिनट है? एक सौ पैंसठ। और एक दिन में, एक दिन में कितने घंटे होते हैं? चौबीस। तो एक, एक घंटे में कितनी मिनट होती है? साठ। तो चौबीस को साठ से गुणा करेंगे तो मिनट आई, मिनट से मिनट कैंसिल हो जाएगा, और गुणा किससे किया? सौ से, तो कितना आया? ग्यारह पॉइंट चार पाँच परसेंट, और यही आपका आंसर है, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। बोले कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर है सत्रह।
देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, पाँच लीटर का, कितना लीटर का? पाँच लीटर का आठ परसेंट कितना है? आंसर में मिलीलीटर दे रखा है, एम एल। मेरे को बताओ एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं? एक लीटर में, एक लीटर में एक हजार मिलीलीटर होते हैं। क्लियर? एक हजार मिलीलीटर। तो क्वेश्चन कह रहा है पाँच लीटर का, कितने लीटर का? पाँच लीटर का, का का मतलब क्या होता है? गुणा। तो पाँच लीटर को मिलीलीटर में बदलेंगे, किससे गुणा करेंगे? हजार से। और का का मतलब गुणा आठ परसेंट, प्रतिशत आए नीचे कितना लगाएँगे? सौ, दो जीरो से दो जीरो, आठ पंजो कितना हो गया? चालीस, और चालीस को किससे गुणा करेंगे? दस से, तो कितना हो गया बोलिए? चार सौ। तो कितना? चार सौ एम एल। अरे कितना एम एल? चार सौ एम एल, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। बोलिए कोई दिक्कत? तो कितना मिलीलीटर? चार सौ मिलीलीटर, और यही आपका आंसर है। लिखिए। तो पाँच लीटर का आठ परसेंट, तो पहले लीटर को किसमें बदलोगे? मिलीलीटर में। एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं दोस्तों? एक हजार मिलीलीटर। तो पाँच गुणा एक हजार और गुणा आठ परसेंट, तो आठ बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो गई, तो आठ को दस से गुणा करेंगे अस्सी, अस्सी को वाह, अस्सी को पाँच से गुणा करेंगे कितना? चार सौ, यानी चार सौ एम एल आपका आंसर है। यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन अच्छा क्वेश्चन है। यह पच्चीस परसेंट ऑफ पचास परसेंट ऑफ तीस परसेंट ऑफ वन फिफ्टी बटे चालीस परसेंट ऑफ बाईस सौ पचास बराबर क्या? देखिए ऑफ का मतलब क्या होता है, का, का का मतलब क्या होता है गुणा। तो देखो पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस बटा कितना, देखो आप ऐसे करो, इस प्रतिशत से ये प्रतिशत यहाँ पे उड़ गया, कट गया, एक कैंसिल हो गया, इस प्रतिशत से ये प्रतिशत कैंसिल हो गया। तो देखिए यहाँ कितना आया पच्चीस, ऑफ का मतलब क्या होता है का, का का मतलब है गुणा। यहाँ पे ये कितना है पचास परसेंट, और पचास परसेंट का मतलब कितना होता है, पचास परसेंट को जब हल करोगे तो पचास परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है एक बटा दो, ये तो आता है सबको। तो पचास परसेंट को हल किया तो कितना आया एक बटे दो इंटू का ऑफ का मतलब क्या है, कितना परसेंट है तीस परसेंट, इसको ऐसे कर रहने दो, इंटू ऑफ का मतलब क्या और ये कितना परसेंट, वो कितना है डेढ़ सौ बटे ये कितना है चालीस, ऑफ का मतलब का, का का मतलब गुणा और बाईस सौ पचास। आप हल करोगे, देखिए ये दो से कैंसिल कर दो, ये कितना आया पंद्रह परसेंट। हमने प्रतिशत क्यों रखा, क्योंकि हमें आंसर में परसेंट पूछ रहा है। क्या कर दिया, तो देखिए अब इसको हल करोगे, यहाँ पे 25 से काट दीजिए, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, 25 से काटो, 25 से कट गया, पच्चीस नम्मा दो सौ पच्चीस, कितनी बार? 90 बार, और 15 से कट गया, पंद्रह छिक्की नब्बे, कितनी बार? 6 बार। और आप इसको कैंसिल करेंगे 3 से, तो 3 से कटा पाँच तिया पंद्रह, और 3 से गया तीन दूनी छः, तो ऊपर क्या बचा? 5% और नीचे क्या? चार दूनी आठ, यानी पाँच बटे आठ परसेंट। पाँच में आठ का जब भाग दूंगा तो देखिए भाग नहीं जाएगा, पॉइंट आया कितना आ गया? पचास, आठ छिंग अड़तालीस, कितना शेष बचेगा? दो, हो गया बीस, आठ दूनी सोलह, कितना बचेगा? चार, हो गया चालीस, आठ पंजे चालीस, तो कितना आया? Point six two five percent, और यही आपका आंसर है। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। देखिए मैंने प्रतिशत क्यों रखा है यहाँ पे, क्योंकि आंसर में point six two five percent पूछ रहा है, तो आपने इस प्रतिशत को नहीं हटाया, वापिस आपको प्रतिशत में लिखना था। क्या मतलब है, आपको क्या करना है, 25%, तो प्रतिशत से प्रतिशत उड़ गया, क्लियर। तो 25 का ऑफ, ऑफ का मतलब क्या होता है, का, का का मतलब गुणा, 50%, 50% कितना होता है? एक बटा दो। अब ये कितना है, ऑफ का का मतलब गुणा 30%, मैंने 30% को 30% रहने दिया है। ऑफ का मतलब का, का का मतलब गुणा इंटू डेढ़ सौ, इसको कैंसिल किया, दो से गया ये 15% आया, इसको जीरो से जीरो, पंद्रह से कैंसिल किया, पच्चीस से कैंसिल किया, तो ये आया कितना दो, और यहाँ से पूरे को हल करने पर ये कितना आया पाँच बटे आठ परसेंट। अब पाँच में कितने भाग दूंगा आठ का, पाँच में कितने भाग दूंगा आठ का, तो आठ का भाग नहीं जाएगा, तो ये पॉइंट लगाएंगे, पॉइंट लगाते ही यहाँ पे पॉइंट लगाते ही ये कितना हो गया पचास, और आठ का भाग पचास में कितने बार गया छह बार, आठ छिंग अड़तालीस, कितना शेष बचा दो, हो गया कितना बीस, आठ दूनी सोलह, कितना शेष बचेगा चार, हो गया चालीस, आठ पंजो चालीस, तो कितना आया point six two five percent, यानी सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्लियर, लिखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है उन्नीस। देखिए, यदि एक पॉइंट सात प्रतिशत ऑफ आठ सौ इंटू दो पॉइंट पाँच परसेंट ऑफ ए बराबर तीन सौ बयासी पॉइंट पाँच है तो ए का मान क्या होगा। देखिए एक पॉइंट सात प्रतिशत तो वन पॉइंट पॉइंट हटाएंगे, परसेंट हटाएंगे तो नीचे कितना आएगा, प्रतिशत हटाएंगे सौ और पॉइंट हटाएंगे तो नीचे कितना दस। ऑफ का मतलब गुणा, का का मतलब गुणा कितना आठ सौ इंटू दो पॉइंट पाँच, पॉइंट हटाएंगे नीचे दस और प्रतिशत हटाएंगे नीचे कितना सौ। इन ऑफ, ऑफ का मतलब गुणा ए तीन सौ बयासी पॉइंट पाँच, पॉइंट हटाएंगे नीचे कितना दस। देखिए दस से दस से कैंसिल हो गया, या दो जीरो से दो जीरो गया, कैंसिल है। पच्चीस से काटो, पच्चीस चौको कितना सौ, बोलिए कोई दिक्कत। और चार से कैंसिल किया, चार दूनी आठ, तो ऊपर क्या बचा, ऊपर तो कितना आया सत्रह गुणा दो, यानी ये हो गया सत्रह से कैंसिल कर दो, सत्रह दूना चौंतीस, कितना शेष बचेगा चार, सत्रह दूना चौंतीस, चार बचा बयालीस, सत्रह दूना चौंतीस, कितना शेष बचेगा बयालीस है तो चौंतीस छः और दो आठ सत्रह पंजो पिचासी, यानी कितना दो सौ पच्चीस बार। यहाँ ये कितना आया टू ए, कितना आया टू ए, और नीचे ये कितना दस भी है तो दो से दस गया, कितनी बार गया पाँच बार, तो ऊपर क्या बचा ए बटा कितना पाँच बराबर कितना दो सौ पच्चीस। तो ए की वैल्यू पूछ रहा है तो दो सौ पच्चीस को गुणा करोगे तो दो सौ पच्चीस को जब पाँच से गुणा करेंगे तो ये हो गया पाँच को दो से गुणा और पाँच दूनी दस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो कितना आएगा ग्यारह सौ पच्चीस। तो ए का जो मान आया वो कितना आया ग्यारह सौ पच्चीस, यानी सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। तो पचास पच्चीस दो पाँच दो दस दोबारा एक पाँच दस एक ग्यारह, यानी कितना है ग्यारह सौ पच्चीस, और यही आपका आंसर है। बोलिए कोई दिक्कत। तो क्वेश्चन कह रहा है यदि एक पॉइंट सात परसेंट ऑफ आठ सौ इंटू दो पॉइंट पाँच परसेंट ऑफ ए कितने के बराबर है तीन सौ बयासी पॉइंट पाँच के, तो ए की वैल्यू पूछ रहा है, किसकी वैल्यू पूछ रहा है ए की, तो ए का मान, तो आपने इसको हल किया। देखो ऑफ का मतलब क्या होता है का, का का मतलब क्या होता है गुणा, पॉइंट हटाएंगे तो नीचे आपने देखो यहाँ से पॉइंट हटाया, एक अंक पे था तो नीचे दस लगाया, प्रतिशत हटाया नीचे सौ लगाया, तो आपने इस पूरे को हल किया तो ए की जो वैल्यू आई वो कितनी आई ग्यारह सौ पच्चीस, और यही आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है बीस, पढ़िए, सिंपल क्वेश्चन है। तीन सौ के पच्चीस परसेंट का बीस परसेंट कितना होगा। तो देखिए आप इसको यहीं हल कर सकते हो, इस प्रतिशत से दो जीरो उड़ जाएंगी, का का मतलब क्या होता है गुणा, तो ये कितना आया तीन गुणा पच्चीस, और का का मतलब गुणा बीस परसेंट, बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है एक बटे पाँच, एक बटे कितना होता है पाँच, तो यहाँ लिखोगे एक बटे पाँच, पचाम पच्चीस और पाँच तिया पंद्रह, तो इसका जो आंसर आया वो कितना है बोलिए पंद्रह, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। क्वेश्चन नंबर है बीस, या इस प्रतिशत का मतलब क्या होता है, इस परसेंट का मतलब कितना होता है सौ, तो सौ से दो जीरो डायरेक्ट काट दो यहीं पे प्रतिशत से, पच्चीस पिचहत्तर, पिचहत्तर का बीस परसेंट निकालो, वो बीस परसेंट कितना होता है एक बटे पाँच, तो पाँच का भाग देंगे पिचहत्तर में तो पंद्रह पाँच पिचहत्तर, तो इसका आंसर कितना आया पंद्रह। बताइए क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पी का पी परसेंट, पी का पी परसेंट कितने के बराबर है छत्तीस के, तो हमसे पूछ रहा है पी किसके बराबर है, यानी पी का मान पूछ रहा है, किसका मान पूछ रहा है पी का। तो देखिए पी का, का का मतलब है गुणा पी परसेंट, परसेंट हटाएंगे तो नीचे कितना लगाएंगे सौ, और ये किसके बराबर है छत्तीस के, तो पी गुणा P, P square, P square कितना आ गया सौ गुणा कितना छत्तीस, तो पी की वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट सौ गुणा छत्तीस, तो सौ का वर्गमूल कितना आया दस, और छत्तीस का कितना आया छः, और दस को छः से गुणा करेंगे कितना आया साठ, तो पी की वैल्यू कितनी है बोलिए साठ। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। संदीप आपका आंसर बिल्कुल सही है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, धीरे धीरे इसका लेवल बढ़ता जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में कोई दिक्कत किसी को? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस पढ़िए। एम का दस परसेंट एन के बीस परसेंट के बराबर है, तो एम अनुपात एन क्या होगा? देखिए एम का दस परसेंट का का मतलब है गुणा एम का दस परसेंट बराबर है एन के बीस परसेंट के, तो देखिए इधर दस, ये प्रतिशत इधर भी है, प्रतिशत इधर, इधर भी है, तो दस दूना बीस, तो ये कितना आया एम बराबर कितना टू एन। यहाँ कितना रहता है एक, लेकिन दिखता नहीं है। एम की वैल्यू कितनी आई बोलिए दो, और एन की वैल्यू कितनी आई एक, तो हमसे पूछ रहा है एम अनुपात एन, तो एम अनुपात एन हो जाएगा दो अनुपात एक, और यही आपका आंसर है, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। ये ऐसे क्वेश्चन हमने अनुपात समानुपात में पढ़े हैं। एम का दस परसेंट, एम का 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 मतलब गुणा दस परसेंट बराबर है एन के बीस परसेंट के, दस दूना बीस, तो एम कितने के बराबर है टू एन के, तो एम की वैल्यू टू, एन की वैल्यू एक, तो एम अनुपात एन दो अनुपात एक, और यही आपका आंसर है। तेईस पढ़िए, देखिए तेईसों क्वेश्चन है, बी माइनस एक का, का का मतलब है गुणा तीस परसेंट। देखो का का मतलब गुणा होता है, तो का का मतलब गुणा होगा, का का मतलब क्या होता है गुणा, ये तीस से छह से काट दो, छह से कितने बार गया पांच बार, और छह से गया कितनी बार तीन बार। आप इसको गुणा करेंगे तो पांच को बी से गुणा किया तो कितना आया पांच बी, और जब यह पांच को तीन को बी से गुणा किया तो तीन बी प्लस का आएगा, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का, बराबर। इस पांच को ए से गुणा किया तो माइनस का पांच है, माइनस का कितना पांच है, इसको तो ये माइनस के इधर जाके क्या हो जाएगा प्लस का, और ये तीन को ए से गुणा किया तो प्लस का तीन है।
और ये माइनस के पाँच है तो इधर जाएगा तो प्लस के पाँच है। बोलिए कोई दिक्कत? आपने क्या किया, एक स्टेप उड़ा दी। का का मतलब गुणा होता है, यहाँ छः से काटा छः पंजो तीस, छः से काटा छः तीन अट्ठारह, तो आप इस तीन को बी से गुणा किया तो तीन भी आएगा, इस पाँच को बी से गुणा किया तो पाँच भी, तो इस पहले बी को इधर ही लिया है डायरेक्ट, तो ये इधर तीन बी प्लस का था, इधर आके क्या हो गया माइनस का। ऐसे ही यहाँ तीन को ऐसे गुणा किया तीन ए प्लस का, ये माइनस का पाँच आएगा, इधर जाके प्लस का पाँच है, जोड़ो पाँच में से तीन गया तो कितना है टू बी, और पाँच और तीन आठ, आठ है, इसका मतलब है बी का कितना है आठ, तो ए का कितना है दो। अब क्वेश्चन क्या करा है, हमसे पूछ रहा है ए अनुपात बी, तो इसके कैंसिल करो, दो से दो एकम दो, दो से कितनी बार चार बार, तो ए अनुपात बी पूछ रहा है, तो ए का मान तो कितना है बोलिए एक, और बी का मान कितना है बोलिए चार, तो बोलो कितना है ए अनुपात बी एक अनुपात चार। कौन सा ऑप्शन है बी ऑप्शन, और यही आपका आंसर है। बोले कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है चौबीस, पढ़िए। ऐसे क्वेश्चन हमने अनुपात समानुपात में पढ़े हैं, इसलिए यहाँ दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ए का साठ परसेंट बराबर है बी का कितना तीन बटे चार। ए का मेरे को बताओ साठ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है तीन बटे पाँच। साठ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है तीन बटे पाँच। क्वेश्चन क्या करा है ए का, ए का, का का मतलब है गुणा साठ परसेंट कितनी हो गई तीन बटे पाँच बराबर है बी का, का का मतलब गुणा तीन बटे चार। देखिए ये तीन से तीन कट गया, तो ऊपर क्या आया ए बटे पाँच, नीचे क्या आया बी बटे चार। मैंने आपको अनुपात समानुपात में लिखाया था, अगर ऊपर गुणांक एक हो, जैसे ए का गुणांक एक है बी का भी एक है, तो ए के नीचे ए का मान और बी के नीचे बी का मान, तो ए अनुपात बी कितना हो गया बोलिए पाँच अनुपात चार। ए अनुपात बी कितना हो गया पाँच अनुपात चार, यानी हमारा आंसर डी ऑप्शन बिल्कुल है सही है। ये है, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है चौबीस के बाद में पच्चीस, पढ़िए। ए प्लस बी का, का का मतलब है गुणा, का का मतलब गुणा बी का, का का मतलब गुणा पचास परसेंट है, तो हमसे पूछ रहा है टू ए माइनस के बी बटा टू ए प्लस बी का मान क्या होगा। देखिए यहाँ भी प्रतिशत है, यहाँ भी प्रतिशत, दस, दस से काटो कितनी बार गया दो बार, और दस से काटो कितनी बार गया पांच बार। क्लियर? तो आप हल करोगे, दो को ए से गुणा किया तो कितना है बोलिए टू ए, और यहाँ पे इसको पाँच को बी से गुणा किया तो पाँच बी, यहाँ दो दो को बी से गुणा किया तो दो बी प्लस क्या आएगा तो बराबर यहाँ आएगा पाँच बी, या प्लस दो को बी से गुणा किया तो प्लस का टू बी आएगा, इसको इधर ले जाओ तो माइनस का कितना हो गया टू बी। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत?
हमने क्या किया, डायरेक्ट दो को ए से गुणा करते टू ए आएगा, दो को बी से गुणा करते तो टू बी आएगा, इस टू बी को इधर ले जाओगे तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस के टू बी, तो ये इधर देखिए टू ए बराबर पाँच में से दो गए तो कितना तीन बी, इसका मतलब ये हुआ ए की वैल्यू कितनी हुई तीन और बी की वैल्यू कितनी हुई दो। क्लियर। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन हमें ज्ञात कर रहा है टू ए, तो दो गुणा एक का मान तीन, बी का मान कितना है दो, बटा दो गुणा ए का मान कितना तीन और बी का मान कितना है दो। क्लियर। अब हल करो, तीन दूनी छः, छः में से दो गया तो कितना चार, बटे तीन दूनी छः, छः और दो कितना आठ, चार बटे आठ और चार बटे आठ कितना होता है एक बटे दो, यानी कौन सा ऑप्शन, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। समझ में आया? तो देखिए का का मतलब होता है गुणा, यहाँ भी प्रतिशत है यहाँ भी प्रतिशत है, कट जाएगा, दस से काटो दो बार, दस से गए पांच बार, तो दो को ए से गुणा किया टू ए, दो को बी से गुणा किया टू बी, इसको पाँच को बी से गुणा किया पाँच बी, बी को आप इस टू बी को इधर ले जाओगे तो माइनस का हो जाएगा, तो पाँच में दो गए तो तीन बी, तो टू ए कितने के बराबर है थ्री बी के, तो ए का तो आ गया तीन और बी का कितना आ गया दो। आपने इसमें वैल्यू पुट की, तो इसमें वैल्यू पुट करने पर आपका जो मान आया वो कितना आया एक बटे दो, और यही आपका आंसर है। क्वेश्चन नंबर है छब्बीस, ये भी ऐसा ही है same. Question number twenty six पढ़िए, ए प्लस बी का चालीस परसेंट बराबर है ए माइनस बी का कितना परसेंट है साठ परसेंट। तो क्वेश्चन कह रहा है टू ए माइनस के three B, two A minus के थ्री बी बटे ए प्लस बी किसके बराबर है होगा, ये क्वेश्चन है। तो देखिए ए प्लस बी का, का का मतलब क्या होता है गुणा, का का मतलब है गुणा चालीस परसेंट बराबर है ए गुणा ए माइनस बी का साठ परसेंट, बीस से काटो बीस दूना चालीस और बीस तिया साठ, आप गुणा करोगे दो को ए से गुणा किया तो कितना है टू ए, इस दो को तीन को ए से गुणा किया तो प्लस का तीन ए, इधर आके माइनस का थ्री ए बराबर, इस तीन को गुणा करेंगे तो माइनस का थ्री बी और इस दो को बी से गुणा किया तो प्लस का, इधर जाके क्या हो गया माइनस के टू बी, माइनस तीन ए में से प्लस का टू ए गया तो माइनस का ए, और माइनस दो और माइनस तीन माइनस के पाँच बी, ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस। बोले कोई दिक्कत? तो देखिए ए का मान कितना आया पाँच बी, तो यहाँ इधर देखो ए बराबर कितना आया पाँच बी, तो इसका मतलब ये है यहाँ पे कितना रहता है एक, तो ए की वैल्यू तो कितनी आई बोलिए पाँच, और बी की वैल्यू कितनी आई बोलिए एक। बोलो कोई दिक्कत? अब इसे मान रख दीजिए, तो दो गुणा ए का मान कितना है पाँच माइनस तीन गुणा बी का मान कितना है एक बटे A plus B, A plus B, A का मान कितना है पाँच और बी का मान कितना है बोलिए एक, पाँच दूनी दस, दस में से तीन गया तो कितना सात बटे पाँच और एक छः, तो सात बटे छः यानी कौन सा ऑप्शन है ए ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है।
तो ये बिल्कुल आप ऐसे भी नहीं करते, ए का मान रख सकते हो यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। ए का मान रखोगे कितना, पाँच भी, तो पाँच दून दस भी, दस बीस में से तीन भी गया तो कितना, सात भी, और ए का मान जब पाँच भी रखोगे तो पाँच एक बी तो कितना, छः भी, बी से भी कट जाएगा तो सात बटे छः, ऐसे भी रख सकते हो, ऐसे कोई जरूर नहीं है, आप इसकी वैल्यू रख के ही पुट करो, ए और बी का मान भी रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सेवन, पढ़िए। यह है बारह सौ छः, कितना, बारह सौ छः का एक तिहाई, बारह सौ छः का एक तिहाई एक सौ चौंतीस का कितना प्रतिशत है, ये क्वेश्चन कह रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पढ़िए, ये कह रहा है बारह सौ छः का एक तिहाई, बारह सौ छः का एक तिहाई एक सौ चौंतीस का कितना परसेंट है, का किसके साथ में लग रहा है, एक सौ चौंतीस के सा-, साथ में का वाली संख्या कहाँ आएगी, नीचे। अब बारह सौ छः का एक तिहाई निकालना है, बारह सौ छः का एक तिहाई, तो बारह सौ छः का एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब एक बटा तीन, तो तीन चौक बारह, जीरो तीन दूनी छः, यानी कितना है चार सौ दो। तो ये क्या करा है, बारह सौ छः का एक तिहाई एक सौ चौंतीस का कितना प्रतिशत है, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा बारह सौ छः का, का का मतलब गुणा एक तिहाई, तो बारह सौ छः का एक तिहाई कितना आया चार सौ दो, तो चार सौ दो एक सौ चौंतीस का, का वाली संख्या खाएगी नीचे और गुणा किससे करेंगे सौ से, चार से कट जाएगा, चार तीन बारह और तीन तीन नौ और एक दस, तो ये कितने बार गया तीन बार, तीन को सौ से गुणा किया कितना तीन सौ परसेंट, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। Next question, question number twenty eight, यहाँ देखो बारह सौ छः का एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब एक बटा तीन, तो बारह सौ छः का एक बटा तीन निकालेंगे कितना आएगा चार सौ दो, तो चार सौ दो एक सौ चौंतीस का कितना परसेंट है, का वाली संख्या खाएगी नीचे, तो का वाली संख्या नीचे रखेंगे तो चार सौ दो बटा एक सौ चौंतीस गुणा सौ, ये कितने बार गया तीन बार, तो कितना परसेंट है तीन सौ परसेंट। ये क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है। अट्ठाईस देखिए, यदि किसी निश्चित संख्या के, यदि किसी निश्चित संख्या के एक बटा आठ के पिचहत्तर परसेंट के छियासठ सही दो बटा तीन का मान कितना है वन सेवेंटी नाइन, तो उसी संख्या का तीन चौथाई का तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट कितना होगा, ये क्वेश्चन है। तो देखिए यदि किसी निश्चित संख्या के एक बटा चार, <clears throat> मैंने संख्या एक्स मान ली, संख्या का एक बटे आठ है, एक बटे आठ के, के का मतलब गुणा पिचहत्तर परसेंट, देखिए पिचहत्तर परसेंट कितना होता है तीन बटा चार, और छियासठ सही दो बटा तीन कितना होता है बोलिए, आपको सिखा रखा है मैंने, छियासठ सही दो बटा तीन कितना होता है दो बटा तीन, और तैंतीस सही एक बटा तीन कितना होता है एक बटा तीन। इनकी फ्रैक्शन वैल्यू हल करना मैंने आपको सिखाया पिछले वीडियो में, आप वहाँ से देखना। पिचहत्तर परसेंट कितना होता है तीन बटे चार, छियासठ सही दो बटा तीन कितना होता है दो बटा तीन, तैंतीस सही एक बटा तीन कितना होता है एक बटा तीन। क्या करा है, यदि किसी निश्चित संख्या, तो संख्या मैंने क्या मानी एक्स, एक्स के एक बटा आठ के पिचहत्तर परसेंट, पिचहत्तर परसेंट कितना तीन बटा चार, के, के का मतलब गुणा छियासठ सही दो, छियासठ सही दो बटा तीन कितना दो बटा तीन का मान कितना है वन सेवेंटी नाइन। तो यहाँ से हल करो, देखिए ये तीन से तीन कट गया, दो दूनी चार, तो यहाँ x की वैल्यू कितनी आई, इससे बड़ा गुणा करेंगे एक सौ उनासी को आठ दूनी सोलह, यानी एक्स, एक्स की जो वैल्यू आई ये आई एक सौ गुणा कितना, एक सौ उनासी गुणा कितना सोलह। अब कह रहा है उसी संख्या का, यानी x की वैल्यू हमने संख्या x मानी, उसी संख्या का तीन चौथाई, तीन चौथाई का मतलब कितना तीन बटा चार का तैतीस से एक बटा तीन परसेंट कितना होगा। तो देखो उसी संख्या का, तो संख्या क्या आ गई एक सौ उनासी गुणा सोलह, तो एक सौ उनासी गुणा सोलह का, का का मतलब गुणा तीन चौथाई, तीन चौथाई का मतलब कितना तीन बटे चार, का, का का मतलब गुणा तैतीस से एक बटा तीन, तैतीस से एक बटा तीन कितना होता है बोलो एक बटा तीन, ये तीन से तीन कैंसिल हो गया, चार चौकू सोलह, तो एक सौ उनासी को किससे गुणा करेंगे चार से, तो देखो एक सौ अस्सी को चार से गुणा कर दो, अठारह चौ बहत्तर सात सौ बीस, उसमें से चार कम कर दो यानी सात सौ सोलह। या फिर आप क्या करोगे इसको चार से गुणा करोगे, नौ चौक छत्तीस, छः तीन आएगा, सात चौक अट्ठाईस, तीन इकतीस, तीन आएगा, चार तीन सात, यानी कितना बी ऑप्शन सात सौ सोलह आपका आंसर बिल्कुल है सही है। बोले कोई दिक्कत लिखो। ये हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, आया वो क्वेश्चन एग्जाम में एसएससी में, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट अच्छा क्वेश्चन है।
देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पढ़िए। एम का एम परसेंट, एम का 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 मतलब है गुणा, एम का एम परसेंट, का का मतलब गुणा प्लस एन का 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 मतलब गुणा एन परसेंट बराबर है एम गुणा एन, तो एम एन का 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 मतलब गुणा दो परसेंट, तो ये हो जाएगा टू एम एन प्रतिशत। क्लियर? देखो यहाँ भी परसेंट है, यहाँ भी परसेंट है, यहाँ भी परसेंट है, कट जाएगा, कट जाएगा। एम को एम से गुणा करेंगे क्या आएगा, एम स्क्वायर, एन को एन से गुणा करेंगे क्या आएगा, एन स्क्वायर, ये प्लस का इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का, और ये क्या बन गया, जीरो। अब बताओ दोस्तों ये क्या हो गया, ये बन गया ए माइनस बी का whole square. A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है बोलिए, ये होता है ए स्क्वायर माइनस का टू ए बी और प्लस के बी स्क्वायर।
ये होता है ए माइनस बी का whole square, A square minus का टू ए बी प्लस के बी स्क्वायर। तो अब इसको मैं क्या लिखूँगा, एम माइनस एन का होल स्क्वायर। तो इसका मतलब ये है, और ये किसके बराबर है, जीरो के। तो एम माइनस एन का होल स्क्वायर जीरो के बराबर है, तो हम कह देंगे एम माइनस एन किसके बराबर होगा, जीरो के। तो एम बराबर क्या, माइनस का इधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का, यानी एम किसके बराबर है, एन के। हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है एम का, किसका, एम का कितना प्रतिशत है, एन है। मेरे बताओ का किसके साथ में लग रहा है, एम के साथ में, का वाली संख्या खाएगी नीचे, तो अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा, अभिष्ट प्रतिशत हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है एम का, किसका, एम का कितना प्रतिशत एन है, तो एन बटे एम और गुणा कितना, सौ। लेकिन हमें क्वेश्चन में दे रखा है एम और एन दोनों क्या है, बराबर। तो आप एम की जगह एन रख दो, चाहे एन की जगह एम रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोनों बराबर है। तो मैंने एन की जगह एम रखा, तो यहाँ एन की जगह एम रखूँगा, यहाँ भी एम रखूँगा, और ये इससे कट जाएगा, तो एम से एम कट गया, कितना परसेंट, सौ परसेंट। कितना परसेंट, सौ परसेंट, यानी सी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। तो जब ये दोनों बराबर आए तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना परसेंट आएगा, सौ परसेंट। यही तो पूछ रहा है एम का कितना प्रतिशत एन है। जब ये दोनों बराबर हैं तो डायरेक्ट कितना परसेंट लग, लगाओगे आप, ठीक सौ परसेंट पे। तो देखिए एम का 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 मतलब गुणा एम परसेंट प्लस एन का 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 मतलब गुणा एन परसेंट बराबर है एम गुणा एन का बीस परसेंट, तो का का मतलब गुणा हो टू एम एन परसेंट, प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा, M square plus N square, और ये प्लस का इधर जाके माइनस के टू एम एन, और ये कितने के बराबर है, जीरो के। ये क्या बन गया, ये बन गया एम माइनस एन का होल स्क्वायर, और ये किसके बराबर है, जीरो के। <clears throat> तो देखिए यहाँ एम माइनस एन का होल स्क्वायर जीरो के बराबर है, इसका मतलब ये जीरो कब बनेगा, जब ये जीरो हो तो एम माइनस एन जीरो के बराबर, तो एम का मान एन के बराबर, ये पक्षांतरण करेंगे, एम और एन दोनों बराबर है, तो इसका मतलब कितना परसेंट, सौ परसेंट। तो कह रहा है एम का कितना प्रतिशत है, एन है, का वाली संख्या खाएगी नीचे, तो एन बटे एम गुणा सौ, तो कितना परसेंट है, सौ परसेंट है। सी ऑप्शन आपका सही है। चलो इसमें करेक्शन है थोड़ा सा। क्वेश्चन है ए का एक्स परसेंट बी के वाई प्रतिशत के समान है, तो बी का जेड परसेंट कितना होगा, ये क्वेश्चन है। तो देखिए मैं आपको एक थोड़ा सा एक बता देता हूँ।
ए प्रतिशत ऑफ़ बी बराबर होता है बी प्रतिशत ऑफ़ ए, बी प्रतिशत ऑफ़ ए। इधर देखिए, ए परसेंट ऑफ़ बी बराबर होता है बी परसेंट ऑफ़ ए। इस प्रतिशत को बीच में अगर का का मतलब ऑफ़ का मतलब का, का का मतलब गुणा है, तो इस प्रतिशत को इधर उठा के लिख सकता हूँ, इसको यहाँ से यहाँ ला सकता हूँ, लेकिन बीच में किसका चिन्ह होना चाहिए, गुणा का। किसका, गुणा का। तो ये कह रहा है ए प्रतिशत ऑफ़ बी, तो मैं इसको लिख सकता हूँ ए परसेंट ऑफ़ बी बराबर बी परसेंट ऑफ़ ए। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, ए का एक्स परसेंट, ए का कितना परसेंट है, एक्स परसेंट, बी के वाई प्रतिशत के समान है। तो देखिए क्वेश्चन कह रहा है ए का, का का मतलब गुणा एक्स परसेंट बराबर बी के, के का मतलब गुणा वाई प्रतिशत के बराबर है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है बी का कितना परसेंट, जेड परसेंट क्या होगा। तो यहाँ से देखो प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा, तो यहाँ बी का मान पूछ रहा है, तो बी का मान हो जाएगा यहाँ से ए एक्स और बटा कितना वाई। ये किसकी वैल्यू आ गई बोलिए, बी की। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, बी का कितना परसेंट, जेड परसेंट। तो बी की वैल्यू रखो यहाँ पे, तो बी की वैल्यू कितनी आई, ए एक्स बटे वाई, तो बी का कितना जेड परसेंट, तो यहाँ रखोगे बी की वैल्यू ए एक्स बटे वाई का, का का मतलब गुणा और ये कितना जेड परसेंट। अब इधर देखो, अब आंसर में ये देखो नीचे क्या आ रहा है, वाई आ रहा है, तो कौन सा ऑप्शन ऐसा है जिसमें नीचे वाई आ रहा है, यानी बी ऑप्शन ऐसा है जिसमें नीचे वाई आ रहा है, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। तो आप इसने क्या किया है देखो, इसने क्या किया, इस ए को इधर ले गया, इस जेड को यहाँ लाया, कोई दिक्कत नहीं है, बीच में किसका चिन्ह है, गुणा का, तो इन तीनों को गुणा करेंगे तो ए एक्स जेड परसेंट आएगा, और इन तीनों को गुणा करेंगे तो ए एक्स जेड परसेंट आएगा, आएगा नहीं आएगा। तो इसने क्या किया, इसको इस तरह से जमाया है, इस प्रतिशत को इसने उठा के किसके साथ में रखा है, ए के साथ में, इस जेड को यहाँ लिया है, तो इसको आप ले सकते हो Z X, Z X of ये, इसने इस प्रतिशत को यहाँ लिख दिया, तो जेड एक्स परसेंट ऑफ इसे को इधर ले गए ए और बटा कितना वाई, और यही आपका आंसर है। यानी कहने मतलब ये ऊपर ए एक्स जेड आना चाहिए, तो कौन सा ऑप्शन है जिसमें ऊपर ए एक्स जेड आ रहा है, तो ऊपर देखो ए एक्स जेड, क्यों, ऑफ का मतलब क्या होता है का, और का का मतलब क्या होता है गुणा, तो ऊपर तो ए एक्स जेड आया और यहाँ पे भी क्या आया ए एक्स जेड, बीच में यहाँ क्या है प्रतिशत, ऊपर भी क्या है प्रतिशत, नीचे क्या है वाई, तो नीचे क्या है, तो इसने क्या किया है इसको उल्टा सीधा जमाया है, बाकी गुणा करेंगे तो वही आया ए एक्स जेड परसेंट और बटे कितना वाई। अब कौन सा ऑप्शन है जिसमें ए एक्स जेड परसेंट और बटे वाई आ रहा है, तो कौन सा ऑप्शन है, बी ऑप्शन, तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। क्लियर, दोबारा समझ लो, ए का एक्स परसेंट बी के वाई परसेंट के समान है, तो यहाँ प्रतिशत है, यहाँ भी प्रतिशत कट गया, तो वाई की बी की वैल्यू कितनी आई, ए एक्स बटे वाई। हमसे पूछ रहा है बी का जेड परसेंट कितना होगा, तो बी की वैल्यू कितनी आई, ए एक्स बटे वाई, का का मतलब गुना जेड परसेंट। अब कौन सा ऑप्शन है जिसमें वाई एक एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें नीचे वाई है, तो कौन सा ऑप्शन है? बी ऑप्शन। दूसरा ऊपर क्या है? ए एक्स जेड, तो यहाँ कौन सा ऑप्शन है जिसमें ऊपर ए एक्स जेड है? देखो इसमें है क्या? ए एक्स वाई है, नहीं है। इसमें एक्स जेड है, हाँ। इसमें है, नहीं है। इसमें है, नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन है? B option. आप इस प्रतिशत इसको इधर भी लिख सकते हो। आप तीन को चार से गुणा करोगे या चार को तीन से गुणा करोगे, गुणा पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए इसको आप यहाँ लिख लो, इसको इधर लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इकतीस पढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इकतीसवां क्वेश्चन है एक्स माइनस वाई का साठ परसेंट बराबर है पैंतालीस प्रतिशत एक्स प्लस वाई, या बीच में का का चिन्ह लगा लो, का पैंतालीस परसेंट का एक्स प्लस वाई है। तो देखिए या बीच में का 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 मतलब क्या होता है? गुणा, और इसका मतलब क्या हो गया? गुणा। तो यहाँ पंद्रह से काटो, पंद्रह ती पैंतालीस और पंद्रह चौकू साठ, प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा। चार को एक्स से गुणा करेंगे कितना आएगा? चार एक्स, और चार को वाई से गुणा करेंगे कितना? चार वाई बराबर तीन को एक्स से गुणा करेंगे तीन एक्स, तीन को वाई से गुणा करेंगे तो तीन वाई। इसको इधर ले जाओ तो तीन प्लस का इधर जाके क्या हो गया? माइनस के चार में से तीन गया तो कितना? एक्स बराबर, ये माइनस का इधर जाके प्लस का चार तीन कितना? सात वाई। तो एक्स कितने के बराबर आ गया? सात वाई के। तो हमसे पूछ क्या रहा है वाई बराबर क्या दे रखा है? एक्स का के परसेंट। तो एक्स की वैल्यू कितनी आई बोलिए? सात वाई। तो यहाँ रखेंगे वाई बराबर है एक्स का, का का मतलब गुणा के परसेंट। तो इधर देखिए एक्स की जगह मैंने कितना रखा है यहाँ से सात वाई यहाँ रखोगे तो वाई बराबर एक्स की जगह सात वाई इंटू कितना के परसेंट। तो ये सात से सात, ये वाई से वाई कट गया कितनी बार? एक बार। तो के प्रतिशत कितना आया? एक बटा सात। अरे के परसेंट कितना है बोलिए? एक बटे सात। हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है के का इक्कीस परसेंट कितना होगा। तो देखिए हमसे पूछ रहा है के का, तो का का मतलब क्या होता है? गुणा के का इक्कीस परसेंट। तो आप ये बताओ इस प्रतिशत को उठा के यहाँ पे लिख सकते हो इसके साथ, तो के के प्रतिशत का, का का मतलब है गुणा और कितना हो गया इक्कीस। तो के प्रतिशत के मान कितना दे रखा है? एक बटा सात, तो एक बटा सात और गुणा कितना इक्कीस, सात तिया इक्कीस। तो इसकी वैल्यू कितने है बोलिए? तीन, और यही आपका आंसर है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। आप इस प्रतिशत के प्रतिशत के मान एक बटा सात आया, तो यहाँ ये मत करना साहब यहाँ तो के का मान है के परसेंट का निकाला, अरे इस प्रतिशत को इसके साथ लिख सकते हैं, बीच में किसका चिन्ह है? का का। मैंने आपको लिखाया था ए प्रतिशत ऑफ, ऑफ मतलब का, एक प्रतिशत का बी, ए प्रतिशत का बी बराबर होता है बी प्रतिशत का ए।
यानी इस प्रतिशत को उठा के इधर उधर लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर? तो देखिए के का 21 परसेंट, तो इस प्रतिशत को इसके लगा दिया, तो के परसेंट का मान कितना है, एक बटे सात, का का मतलब गुणा है, सात का भाग दिया इक्कीस में कितने बार गया, तीन बार, यानी आपका जो के का इक्कीस परसेंट आया वो कितना है बोलिए, तीन आंसर, और यही आपका आंसर है। बिल्कुल बेसिक आया वो क्वेश्चन है एग्जाम में। X माइनस वाई का साठ परसेंट, पैंतालीस परसेंट गुणा x प्लस वाई, तो इस ये दोनों बराबर है, पंद्रह थी पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, तो चार एक्स माइनस के चार वाई बराबर तीन एक्स प्लस के तीन वाई। इसको इधर ले जाएंगे, चार में से तीन गया तो एक्स, इसको इधर ले जाओ तो चार तीन सात वाई, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आई, सात वाई। आपने एक्स का मान यहाँ से सात वाई रखा, वाई से वाई कट गया, के परसेंट कितना है एक बटा सात, तो हमसे पूछ रहा है के का इक्कीस परसेंट, तो इस प्रतिशत को इधर लगा दिया, के प्रतिशत कितना है एक बटे सात, सात इक्कीस, तो कितना है बोलिए तीन, और यही आपका आंसर है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस बताओ, क्वेश्चन नंबर बत्तीस सॉल्व करके बताइए, सॉल्व करो सभी, बताइए कितना आंसर आया। ए का पांच परसेंट बराबर है बी, तो बीस का, बीस का नहीं है, ए का पांच परसेंट बी, तो इसमें कैल करेक्शन है मेरे हिसाब से, अभी देखते हैं।
बीस का बी परसेंट है ये, इसकी जगह आप लिखोगे बी परसेंट, बीस का बी परसेंट, बीस का बी परसेंट, ये है करेक्शन है इसमें क्वेश्चन में। ये करा है ए का पाँच परसेंट, ए का कितना परसेंट है? पाँच परसेंट, ए का, का का मतलब गुणा पाँच परसेंट, प्रतिशत आए नीचे कितना लगाएंगे? सौ, बराबर कितना है? बी, पाँच से कट गया कितनी बार? बीस बार, तो बी की जो वैल्यू आई वो कितनी आई बोलिए? एक ए बटा बीस। बी की वैल्यू कितनी आई बोलिए? ए बटा बीस। हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? बीस का बी परसेंट, बीस का कितना परसेंट? बी परसेंट, बीस का बी परसेंट। अब इसने क्या किया, इस प्रतिशत को उठा के यहाँ लगा सकता हूं, तो बीस प्रतिशत का, अब बी, बी की जगह क्या रखो? ए बटा बीस। अब देख लो कौन सा ऑप्शन है जिसमें इस तरह से लिख रखा है, कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। क्लियर? ये करेक्शन कर लेना है, बीस नहीं है ये बी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है ए का पाँच परसेंट बराबर है बी, तो बीस का बी परसेंट किसके बराबर होगा? तो देखिए ए का, का का मतलब गुना पाँच परसेंट, पाँच बटे सौ, तो पाँच से कट गया बीस बार, तो बी की वैल्यू कितनी है? ए बटा बीस, तो बीस का बी परसेंट। अब देखिए आंसर में सब में देखो यहाँ पे प्रतिशत संख्या के साथ में लिख रखा है, ए और के साथ में प्रतिशत नहीं लिखा, तो इस प्रतिशत को यहाँ लिख दो, बीस प्रतिशत का बी की जगह आप क्या रख सकते हो? ए बटा बीस, तो बीस परसेंट का ए बटा बीस, कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है तैतीस, पढ़िए। बारह किलोमीटर का चौंतीस परसेंट क्या है? बारह किलोमीटर का चौंतीस परसेंट क्या है, ये क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ तो किलोमीटर में है, यहाँ किस में है आंसर? सेंटीमीटर में है। किस में है? सेंटीमीटर में। तो पहले तो किलोमीटर को मीटर में बदलो और मीटर को किस में बदलो? सेंटीमीटर में। तो आपको पता है एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं, एक हजार मीटर, और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? सौ। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है? बारह किलोमीटर, कितना किलोमीटर है? बारह किलोमीटर। तो बारह किलोमीटर का चौंतीस परसेंट क्या है? तो देखिए बारह किलोमीटर है, किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे, किससे गुणा करेंगे? हजार से। और एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? सौ। का का मतलब गुणा चौंतीस परसेंट, तो चौंतीस बटा कितना आएगा? सौ। ये सौ से सौ कट जाएगा। बारह को किससे गुणा करेंगे? चौंतीस से, बारह चौक अड़तालीस, चार बारह तीन छत्तीस और चार चालीस, तो चार सौ अस्सी और तीन जीरो और लगा देंगे तो कितना आएगा? ये हो जाएगा चार लाख और आठ हजार सेंटीमीटर। तो ये कौन सा ऑप्शन है? बी ऑप्शन, और यही आपका आंसर है। ये क्वेश्चन नंबर तैतीस, बारह किलोमीटर का चौंतीस परसेंट कितना होगा? तो बारह किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे तो हजार से गुणा करेंगे, मीटर को सेंटीमीटर ने सौ से गुणा किया, चौंतीस परसेंट सौ से सौ कट गया। बारह को चौंतीस से गुणा करेंगे चार सौ आठ और तीन जीरो और लगा दो तो कितना आया? चार लाख आठ हजार सेंटीमीटर। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। क्वेश्चन नंबर तैतीस कंप्लीट। चौंतीस देखो, चार सौ का तीस परसेंट प्लस सत्तर का कितना एक्स परसेंट बराबर कितना है पाँच सौ छत्तीस का पच्चीस परसेंट, तो एक्स की वैल्यू कितनी है। देखिए चार सौ का, चार सौ का देखो प्रतिशत, यहाँ भी प्रतिशत है, यहाँ भी प्रतिशत है और बराबर में भी प्रतिशत है, प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएंगे, यहाँ प्रतिशत है, यहाँ भी प्रतिशत है और यहाँ भी प्रतिशत है, प्रतिशत से प्रतिशत है कैंसिल, तो ये कितना है चार सौ का, का का मतलब गुणा, तो चार सौ गुणा कितना आ जाएगा तीस प्लस सात का, का का मतलब गुणा कितना एक्स सत्तर का बराबर पाँच सौ छत्तीस और गुणा कितना पच्चीस। अब आप हल करोगे इनको तो ये कितना गया चार तीन बारह, बारह हजार, ये कितना है सत्तर एक्स, तो सत्तर एक्स बराबर इसको आप पच्चीस से गुणा करोगे, किससे पच्चीस से, तो या फिर आप ऐसे करो प्रतिशत नहीं हटाओ तो और कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। देखिए चलो हटा दो प्रतिशत को, कोई दिक्कत नहीं, प्रतिशत से प्रतिशत से ये प्रतिशत का कैंसिल हो गया, तो ये कितना हो गया चार सौ गुणा कितना तीस प्लस सत्तर गुणा कितना एक्स बराबर पाँच सौ छत्तीस गुणा कितना पच्चीस। अब गुणा करेंगे, देखिए पच्चीस को पाँच सौ छत्तीस से गुणा करो, ये तो कितना हो गया बारह हजार, तो ये पच्चीस का डेढ़ सौ, तो गुणा किया तो ये आएगा पच्चीस का डेढ़ सौ, कितना आया छः, पच्चीस का डेढ़ सौ और कितना छः, पच्चीस तीन पिचहत्तर और पिचहत्तर छः कितना हो गया इक्यासी, इक्यासी का एक कितना आठ, पच्चीस पंजो एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस में आठ जोड़ेंगे तो ये कितना है एक सौ तैंतीस, तो इसका गुणा करने पर आया तेरह हजार तीन सौ दस। तो x, तो यहाँ से देखो ये कितना आएगा बारह हजार, तो सत्तर एक्स बराबर कितना हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ दस माइनस के चार तीन बारह, बारह हजार, इसमें से घटाओगे आप बारह हजार तो ये कितना आएगा तैतीस सौ दस, ये तेरह सौ दस कितना तेरह सौ दस, तो ये हो गया तेरह सौ, वाह, तेरह सौ जीरो वन और ये तीन और ये कितना एक, तो ये हो गया तेरह सौ दस। क्लियर। ये x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसमें कितने भाग देंगे सत्तर का, सात से काटो सात एकम सात, कितना शेष बचा यहाँ पे कैलकुलेशन पच्चीस से कैंसिल किया, पच्चीस को पाँच सौ छत्तीस, पच्चीस का डेढ़ सौ कितना पंद्रह, पच्चीस तीन पिचहत्तर पंद्रह, ये गलत हो गया यहाँ।
देखिए इसको गुणा देखेंगे, पच्चीस का डेढ़ सौ कितना आएगा पंद्रह, पच्चीस को तीन से गुणा पच्चीस पिचहत्तर, पंद्रह कितना हो गया नब्बे, तो कितना आएगा नौ, और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस में आप नौ जोड़ेंगे तो ये कितना आएगा एक सौ चौंतीस। ठीक है, एक सौ पच्चीस में आपने नौ जोड़ा तो कितना है एक सौ चौंतीस, यानी तेरह हज़ार कितना चार सौ। ठीक है, अब यहाँ चार तीन बारह, तो ये कितना हो गया सत्तर एक्स बराबर तेरह हज़ार चार सौ माइनस कितना चार तीन बारह हज़ार, ये हो गया दो जीरो चार, और ये कितना आया तीन में से ये चार और तीन में दो गए तो एक चौदह सौ, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, सात से कैंसिल हो गया, सात दूनी चौदह, तो जो x की वैल्यू आई वो कितने आई बोलिए बीस। कौन सा ऑप्शन है ए ऑप्शन, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। तो कैलकुलेशन है, बाकी क्वेश्चन सिंपल है, कोई दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। अगर आप प्रतिशत नहीं उठाओ तो प्रतिशत नहीं उठाओ तो भी आप इस क्वेश्चन को आराम से कर सकते हो। जैसे सेकंड 400 का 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 मतलब गुणा तीस परसेंट है, तो तीस बटा कितना लिख दो सौ, प्लस सत्तर का का मतलब गुणा एक्स बटा कितना सौ बराबर पाँच सौ छत्तीस का का मतलब गुणा पच्चीस और बटा कितना पच्चीस और बटा कितना सौ। आप इसको हल करोगे पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ, चार से कट गया, चार एकम चार, चार तीय बारह और चार चौकू सोलह, एक सौ चौंतीस, ये दो चार सौ से ये कितना एक सौ बीस प्लस कितना ये इससे कट गया तो ये कितना है सात एक्स बटे कितना दस बराबर ये कितना है एक सौ चौंतीस। आप इसको एक सौ बीस को इधर ले जाओगे तो सात एक्स बराबर ये हो जाएगा एक सौ चौंतीस में से आप माइनस करोगे एक सौ बीस तो कितना आया चौदह, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी और बटे कितना है दस, तो सात से कट जाएगा सात दूनी चौदह, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस को दस दो से गुणा करेंगे दस दूना बीस, और यही आपका आंसर है। तो बीस ये आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से भी कर सकते हो आप, और उस तरह से प्रतिशत उड़ा दो वहीं से, तो ये कैलकुलेशन बस थोड़ा सा गुणा करना पड़ेगा, बाकी ये भी तरीका ठीक है और वो भी तरीका ठीक है। देखिए कैलकुलेशन का पार्ट है और कुछ नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पढ़िए, अट्ठारह प्रतिशत ऑफ पंद्रह परसेंट ऑफ पच्चीस बटा नौ ऑफ अड़तीस सौ, तो इसकी वैल्यू क्या है? देखिए अट्ठारह परसेंट, नीचे कितना आएगा? सौ, पंद्रह परसेंट, पंद्रह बटा सौ, आपका मतलब गुणा पच्चीस बटा कितना? नौ, और गुणा कितना? अड़तीस सौ। देखो सौ से सौ कैंसिल हो गया, ठीक है, यहाँ पे सौ से सौ कैंसिल हो गया और नौ से काटो नौ दूनी अठारह, पच्चीस से काट लो पच्चीस चौको सौ, पच्चीस चौक सौ, नौ दूनी अठारह, दो से गया कितनी बार? दो बार। अब यहाँ पे ऊपर कितना आया? ऊपर कितना है? पंद्रह, और यहाँ कितना है? दो, और गुणा अड़तीस, और कोई कैंसिल हो रहा है क्या? नहीं, तो दो से गया कितनी बार? उन्नीस बार, उन्नीस दूना अड़तीस, तो पंद्रह को किससे गुणा करेंगे? उन्नीस से, उन्नीस पाँच पचानवे, नौ उन्नीस और नौ कितना हो गया? अट्ठाईस, तो कितना आएगा? दो सौ पिचासी, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है, दो सौ पिचासी आंसर बिल्कुल है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छब्बीस छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या के एक बटे चार प्रतिशत का मान कितना होगा? बारह। आप ऐसे कर सकते हो, बिल्कुल सिंपल है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या के, संख्या क्या मान ली? एक्स, एक्स के एक बटा चार परसेंट प्रतिशत हटाएंगे, नीचे कितना लगाएंगे? सौ का मान कितने के बराबर है? बारह के, तो एक्स की वैल्यू आप इसको इससे गुणा करेंगे तो बारह चौक अड़तालीस और दो जीरो और लगा दो, तो यानी एक्स की वैल्यू कितनी आई बोलिए? अड़तालीस सौ, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। दूसरा सेकंड मेथड है, क्या करा देखो, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या के एक बटे चार परसेंट का, मेरे बताओ एक बटे चार परसेंट का मान कितना है? बारह। अरे एक बटा चार प्रतिशत किसके बराबर है? बारह के। तो हमसे पूछ रहे हैं संख्या, तो संख्या का मतलब कितना परसेंट है? सौ परसेंट, तो सौ परसेंट हो जाएगा बारह बटे एक बटे चार और गुणा कितना? सौ, तो ये चार कहाँ चले जाएगा? ऊपर, तो बारह चौक अड़तालीस और उसको सौ से गुणा करेंगे, ये चार ऊपर चले जाएगा, तो बारह चौक अड़तालीस, तो ये कितना हो गया बोलिए? अड़तालीस सौ, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। तो एक बटा चार परसेंट बारह के, तो सौ परसेंट संख्या पूछ रहा है तो कितना परसेंट निकालो? सौ परसेंट, तो सौ परसेंट कितना आया? अड़तालीस सौ के बराबर है। क्लियर, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। बोले कोई दिक्कत दोस्तों? ऐसा ही क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पढ़िए। क्वेश्चन है धनात्मक संख्या के को जब उसके तीस परसेंट से गुणा किया जाता है, क्या है देखो, धनात्मक संख्या के को, के को जब उसके तीस परसेंट, जब उसके, उसके मतलब संख्या का, संख्या के तीस परसेंट के साथ में, के को जब संख्या का तीस परसेंट, तो के गुणा तीस परसेंट, तो तीस बटा कितना? सौ के साथ गुणा किया जाता है, तो जो प्राप्त संख्या है वो संख्या के के एक सौ सत्तर प्रतिशत अधिक होती है। तो जो संख्या प्राप्त होगी वो संख्या होगी के के एक सौ सत्तर परसेंट, के का मतलब गुणा एक सौ सत्तर परसेंट अधिक। देखो प्रतिशत में जब भी वृद्धि होती है तो किसमें जोड़ के? सौ में जोड़ते हैं। तो एक सौ सत्तर तो सौ में एक सौ सत्तर जोड़ेंगे तो कितना? दो सौ सत्तर परसेंट। क्लियर? अब इधर देखिए, यहाँ के से के कट गया, ये सौ, ये आप यहाँ प्रतिशत हटाओगे या फिर ऐसे करो, यहाँ पे प्रतिशत ही रहने दो, इसमें प्रतिशत है और ये प्रतिशत से ये प्रतिशत है कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना आया? तीस के, और ये किसके बराबर है? दो सौ सत्तर के। तो ये हमसे पूछ रहा है तीस से कटेगा कितनी बार? नौ बार। तो के की वैल्यू कितने है बोलिए? नौ। और यही आपका आंसर है। प्रतिशत में जब भी वृद्धि होती है तो किसमें जोड़ते हैं? सौ में। किसमें? सौ में। तो धनात्मक संख्या के को, के को जब उसके, उसके मतलब संख्या के यानी के के तीस परसेंट से गुणा किया जाता है तो जो संख्या प्राप्त होती है वो संख्या के का 170 परसेंट अधिक होती है। तो के का, के का मतलब गुणा, के का मतलब गुणा 170 परसेंट अधिक। तो प्रतिशत में जब भी वृद्धि होती है तो किसमें? दो सौ में जोड़ेंगे तो कितना? 270 परसेंट। के से के कट गया तो प्रतिशत से प्रतिशत उठ गया, तीस से गया कितनी बार? नौ बार। के की वैल्यू कितनी है बोलिए? नौ। और ए ऑप्शन आपका बिल्कुल है सही है। लिखो, आया समझ में? ये क्वेश्चन नंबर कौन सा? Thirty seven. Next question, question number thirty eight. देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन ये आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब क्वेश्चन नंबर जो थर्टी एट है, थर्टी नाइन है और फोर्टी है, अब ये क्वेश्चन अलग टाइप के क्वेश्चन हैं। अब इनको आप क्वेश्चन को कल इस टाइप के क्वेश्चन, अब ये बिल्कुल बेसिक वाले क्वेश्चन जो बेसिक बेसिक कंप्लीट थे, का की के जो भी है वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब नई जो टाइप चलेगी वो चलेगी क्वेश्चन नंबर अड़तीस से question number thirty eight, question number thirty eight से, और इनको अपन पढ़ेंगे कल। और नेक्स्ट जो क्लास है वो कल इसी टाइम पे देखेंगे। तो सभी को good night, thank you Sandeep, Khushi, Samira, Rakesh, सभी को धन्यवाद। और कल जो क्लास है उसमें आपकी जो नेक्स्ट टाइप है, अब जो लैंग्वेज के क्वेश्चन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो अब क्लास को मिस नहीं करना है और आप लगातार जो पिछली जो क्लासें हैं उनको भी देखिए, तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी। Good night.